जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। ये C E T 2006 में रिपीटेड क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पर देखिए बी की वैल्यू टू है तो डी की वैल्यू कितनी है मेरे पास है फोर, एफ की वैल्यू सिक्स, तो यहाँ पर देखिए डिफरेंस मेरे पास कितना टू का है, यहाँ डिफरेंस टू का, तो यहाँ पे डिफरेंस टू का होगा ये एट, यानी कि एच आना चाहिए। तो एच मेरा इसमें नहीं, इसमें नहीं, यानी कि इन तीनों में से कोई एक मेरा आंसर होगा। अब मैंने देखा यहाँ पे बी एम की वैल्यू कितनी थर्टीन है, ये मेरे पास एन की वैल्यू फोर्टीन है, ये मेरे पास फिफ्टीन, तो मुझे मिलेगा सिक्सटीन। तो सिक्सटीन पे मुझे जो मिलेगा पी मिलेगा, यानी कि ये मेरा आंसर नहीं हो सकता, यानी कि सी ऑप्शन होगा या फिर मेरे पास डी होगा। अब मैं देखता हूँ इसकी वैल्यू, ये मेरे पास एक्स की वैल्यू कितनी ट्वेंटी फोर है, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी मेरे पास ट्वेंटी थ्री है, यू की वैल्यू कितनी मेरे पास ट्वेंटी वन है। मैंने इनका डिफरेंस देखा तो ये माइनस वन है, यहाँ पर डिफरेंस देखा तो मेरे पास कितना होगा माइनस का टू होगा। तो इसके बाद या तो डिफरेंस थ्री होगा, यानी अट्ठारह और तीन इक्कीस होता है, यानी कि या तो एटीन होना चाहिए या फिर मैं माइनस वन करूँगा इसमें से आपका माइनस वन, तो ये मेरे पास ट्वेंटी होना चाहिए। ट्वेंटी अगर होगा तो मेरे पास टी मिलेगा और एटीन मिलेगा तो मेरे पास क्या मिलेगा आर मिलेगा। यानी कि इसमें जो है एस है, इसमें ये नहीं है, तो ये ऑप्शन मेरा हो नहीं सकता टी वाला, यानी कि ट्वेंटी ऑप्शन डी होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।